अगर आप एक फ्यूल टैंक के अंदर जाग के देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि कुछ डिवाइडर्स है टैंक के अंदर में याने के पार्टिशन प्लेट्स जो फ्यूल टैंक के अंदरुनी हिस्से को डिवाइड करता है अब प्रशन ये है कि ये पार्टिशन प्लेट्स एक फ्यूल टैंक के अंदर क्यों दिया जाता है तो दोस्तों पार्टिशन प्लेट्स इसलिए दिया जाता है जब एक कार चलता है तब फ्यूल टैंक शेक करने लगता है तब fuel tank हिलने लगता है, उस वक्त fuel tank के अंदर का जो fuel है उसका movement होता है, तो दोस्तों अगर partition plates ना रहे तो fuel जाके tank का अंदरूनी wall में strike करता है, यानि के hit करता है, तो इससे gas produce होता है, अब इसको prevent करने के लिए ही ये partition plates दिया जाता है, ताके gas produce ना हो, इसका मतलब partition plate के वज़े से fuel, fuel tank के अंदर उतना move ना कर सके और gas produce ना हो सके, तो दोस्तों होब के आप सब लोग सुस्त रहें, मैं और भी नया informative वीडियो के साथ हाजिर होंगा, धन्यवाद,